दोस्तो एक बात बताईए बिना हाथ पाव का आदमी जीवन में क्या कर सकता है इसका जवाब है कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं कर सकता है लेकिन 4 दिसंबर 1982 को अस्टेलिया के मेलबं साहर में जन्मे निकोलस जेम्स वजिसिक निकोलस जेम्स वजिसिक कहते हैं बिना हाथ पैर का आदमी जीवन में वो सब कुछ कर सकता है जो एक आम इंसान कर सकता है निक वजिसिक जिनका जन्म खुद एक रेर डिसॉर्डर बिमारी टेट्रा एमेलिया सिंडरम के साथ हुआ था इस बिमारी में जन्म से ही बच्चे के हाथ और पाफ दोनों नहीं होते हैं हाथ और पैर नहीं होने के बावजूद भी निक अपनी जिन्दगी से कभी भी निरास नहीं हुए बलकि अपनी जिन्दा दिली से आज करड़ों लोगों का इंस्पिरेशन बने हैं जो सरीर से दिव्यांग होते हैं वो विचारों से व सबसे अलग हैं वो ना सिर्फ खुद मुस्कुराते हैं बलकि अपने काम से अपने इंस्पिरेशन और मोटीवेशन से लाखों लोगों के जीवन में मुस्कान भिखीर देते हैं निक कहते हैं अगर आपके साथ चमतकार नहीं हो सबता तो खुद एक चमतकार बन जाईए केव जीवन में उम्मेद और विश्वास खोना हाथ और पैर खोने से कहीं जादा बुरा होता है जीवन में आपके पास एक विकल्प होता है कड़वा या बहतर बहतर को चुने कड़वा आप खुद ही भूल जाएंगे अपने जिन्दगी की कम्यों पे फोकस ना करके रोने और पस्ताने और अफसोस ना करके निक ने आठ किताबे लिखी जिसमें लाइफ विदाउट लिमिट्स दुनिया की बेस सेलर बुक्स है जो दुनिया की 30 भासाओं में ट्रांसलेट की जा चुकी है साथी साथ बता और मॉटिवेस्टनल स्पीकर निक आज पूरी दुनिया में अपने इंस्पिरेशनल स्पीच और सेमिनार से लाखो कड़ों लोगों की जिन्दगी बदल रहे हैं एक समय में पर मुस्ट हक्स इन वन आर्ट की गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड भी निक के पास ही है निक का ये मानना है कि आपका खुद का विश्वास ही केवल एक अच्छ जैसे आप हो इसलिए साथियो कभी परवाह चिंता या अफसोस ना करो जो आपके पास नहीं है बस विश्वास रखो खुद पर आप वो सब कुछ पास सकते हैं आप वो सब कुछ कर सकते हैं जो आप सोच सकते हैं और सभी घाव सभी दर्ड जल्द ही ठीक हो सकते हैं जब आप चलते रहते हैं वीडियो पसंद आए तो एक लाइक के साथ सेयर जरूर कर देना और हां ऐसी इंस्पिरेशनल वीडियो हमेशा देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बिल को भी बजा देना